हेवाए स्ट्व लाईय conflicting with YouTube का अन्बोग्सिंग करेंगे में ना में इंड investment करेंगे रूद है भेव लेडर हुमें लिए GBT करेंगे इसका आज़ पर करेंगे जो मारकट मिलते हैं ँसे यह फार बेटर प्य morality अच्छा है और देखते अब अगे इसका कैसा है कंपणी ने जो बताया है उसमें कैसा कैसा है हम देखते चलिए फ्रेंस 500 पिलेट्स कॉंटिटी में कैलिबर है 4.5 mm 1.77 का ग्रेन है 9.2 ग्रेंस बताया है यह आउट्डोर शूटिंग के लिए है यह है कमांडो एर रैफल पिलेट्स कॉंटिटी आता है 500 एप्रोक्सिमेटली कैलिबर 4.5 mm यहने के 0.177 कालिबर ग्रेंस कंपने ने बता है 9.2 ग्रेंस है यह आउट्डोर शूटिंग के लिए यूज किया जाते है इन्हों लिका है सुपर कॉलिटी पिलेट्स फॉर एर रैफल एंड पिस्टल के लिए है देखते चलिए अभी इसका 8.8 ग्रेंस तो जैसे आंपने देखा है यह इस पॉंटेट पिलेट है डीढक है अच्छह है टार्गेट शुटिंग के लिए तो मेरे सबसे तो कोई भी लोकली करने योज वी चान्हीं तो प्राइब मेंmeno brass आप से इसका प्राइस बहुत कम है यह बहुत ही सस्ते पिलेट्स है जैसे आप देखते हैं लेकिन वेट अच्छा है लोकल पिलेट से तो फार बेटर है पॉइंटेट प्लेट से टार्गे शूटिंग के लिए अच्छे है इसके पहले भी मैंने दो एक अमेरिकन इगल और व कि हैंचे इनकम पर्फॉमंस देखते हैं तो चलिए इनका परफॉमंस देखेंके रिए फalten के हमने दूमर्की कर दिये हैं है अमेरिकन ईगल और वाइल-काट का अभी हम यहां पर कमांडो का परफॉमंस देखेंगे कैसा परफॉमंस है तो चलिए फन्फ सभी यहां प evil है ईजल भी-352 अब यह लूड कर दिया पेलच्टcit दिया तॉद्स ली अंदर जाता है देख यह अप क्या हुआ तो यह वार्ड केट्ट का है तो इसने क्या कर दिया है यहांसे हीट करके यहां से आउट कर तो अच्छा परफॉमंस पावरफुल पिलेट्स है तो आपने देखा है कमांडो पिलेट्स है 0.177 कलिबर तो ये पिलेट्स का फ्लाय अच्छा हो रहा है परफॉमंस भी बहुत बढ़ी है आपको ये पिलेट्स चाहिए तो प्लीज मुझे नीचे दिये हुए नमबर पे कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो पीस सब्सक्राइब कीजिए अगर आप पुराने हैं तो प्लीज लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए थैंक्यू फ्रेंस थैंक्यू फार वाचिंग माई वीडियो